जी हाँ साथियों, गुड इवनिंग। Gyan Ghar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। सीजीएल का प्रैक्टिस सेट चल रहा है और आप जो है लगातार प्रैक्टिस कर रहे होंगे। आज आपका जो है पंद्रहवां सेट है। सितंबर में एग्ज़ाम है, अगस्त के बस गिनती के मात्र पंद्रह दिन रह गए हैं। जो आपका पहला चरण में एग्ज़ाम होने वाला है, नौ सितंबर का पहला एग्ज़ाम होगा। जिन साथियों का वो डेट नौ सितंबर का होगा, वो आप एक बार ज़रूर देख करके जाइएगा। प्रैक्टिस सेट बहुत ज़रूरी होता है किसी भी एग्ज़ाम के पैटर्न को समझने के लिए। क्वेश्चन से ही आइडिया लगता है कि एग्ज़ाम में कैसा क्वेश्चन पूछता है और क्वेश्चन पूछने का ट्रेंडिंग कैसा रहता है, उसी पे स्कोर होता है, निर्भर करता है। क्योंकि एग्ज़ाम एक से ज़्यादा चरण में जब जैसे ही आ जाता है तो नॉर्मलाइजेशन का कंडीशन आ जाता है। तो नॉर्मलाइजेशन टफ और हार्ड से ही डिपेंड करता है, निर्भर करता है कि क्वेश्चन का कैसा लेवल रहा, मॉडरेट रहा है कि टफ रहा है कि आसान रहा है। तो आज हम लोग बात करेंगे प्रैक्टिस सेट पंद्रहवां सेट का, जिसमें क्वेश्चंस आज बिल्कुल जो है इतना प्रैक्टिस हो गया है कि आज आंसर आप खुद करेंगे। इसका देखते हैं कि आप कितने क्वेश्चन का आंसर सही सही कर पाते हैं। ठीक है, चलिए आइए क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, विशु के नाम से नौ वर्ष को किस राज्य में मनाया जाता है? तो विशु नाम से नौ वर्ष किस नाम से मनाया जाता है? तो विशु जो याद रखिए ये केरल में है। कहाँ है? केरल में विशु के नाम से मनाया जाता है। ठीक है, मलयालम जिसको आप कहते हैं, क्या कहते हैं? मलयालम कहते हैं, मलयालम। तो बिल्कुल आपने सही आंसर किया, यानी विशु के नाम से जो नौ वर्ष मनाया जाता है मलयालम, ये आपका केरल में है। बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर आता है। ठीक, वही अगर बात कर ले आपसे, क्या मेग लैनिंग ने किस खेल से संन्यास लिया है? बिल्कुल आप आंसर करें। प्रैक्टिस इतना हो गया है कि क्वेश्चन देखते ही आंसर आना चाहिए। बिल्कुल यहाँ पे बैठे विद्यार्थी का आंसर आ रहा है कि क्रिकेट से संबंधित था और बिल्कुल सही आंसर हो रहा है, cricket is the correct answer. ठीक है, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि मेग लैनिंग जो है किस देश के लिए और क्रिकेट से तो थी, क्या कैप्टन भी रही है क्या? हाँ बिल्कुल, ऑस्ट्रेलिया से खेलती थी, ऑस्ट्रेलिया महिला क्रिकेट टीम, महिला क्रिकेट टीम से जो कैप्टन भी रही है, कप्तान रही है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। मतलब मेग लैनिंग जो है जिसका संबंध ऑस्ट्रेलिया से होता है और ये किस खेल के लिए खेलती है? क्रिकेट के लिए खेली थी। ठीक है, जिससे संन्यास ले लिए। आइए अगला प्रश्न आता हम लोग।
मौर्य काल का स्तंभ शीर्ष, जिसे सिंह शीर्ष भी कहा जाता है, कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल आपका आंसर आ रहा है, करेक्ट आंसर। बिल्कुल यहाँ पे साथी उपस्थित, उनका आंसर आया सारनाथ। आपका भी आंसर आया क्या सारनाथ? बिल्कुल answer Sarnath is the correct answer. आपसे अगर पूछ दिया जाए कि सारनाथ कहाँ उपस्थित है, तो सारनाथ उत्तर प्रदेश में उपस्थित है, उत्तर प्रदेश में। क्या सारनाथ जगह से किसी धर्म का भी संबंध है क्या? बिल्कुल संबंध है। किस धर्म का? बौद्ध धर्म का संबंध है। यहीं पे पहला धर्म प्रचार होता है, पहला उपदेश दिया जाता है, पहला उपदेश सारनाथ से, चार सत्य पर, चार सत्य। ठीक है, चलिए ये बात याद रखिएगा। आइए अगला प्रश्न आपका, साकेवा के किरात खम्बू राय समुदाय द्वारा मनाए जाने वाला एक धार्मिक त्यौहार है और ये त्यौहार कहाँ मनाई जाती है? साकेवा किरात खम्बू राय, ये जो है ये त्यौहार, इसका दूसरा नाम भी है भूमि पूजा, पृथ्वी माँ की पूजा से संबंध है। यानी साकेवा किरात जो है ये आपका सिक्किम में मनाया जाता है। कहाँ? सिक्किम में मनाया जाता है। ठीक है, चलिए वहीं अगर बात कर लेते हैं बिहार, तो बिहार का कई फेस्टिवल है। छठ पूजा के बात कर लीजिए, दीपावली, होली, ये सब अच्छे धूमधाम से मनाया जाता है। ठीक है, वहीं बात कर लीजिए झारखंड का, तो झारखंड में भी होली प्रचलन में है। वहीं आप बात करिए अरुणाचल प्रदेश का, तो अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखिए, इसका जो फेस्टिवल है मोपिन या सोलंग, सोलंग या मोपिंग। कुछ कुछ बातें मैं आपको बताते चलूँगा ताकि ये थोड़ा एक्स्ट्रा आपके लिए हो जाए। आज बिल्कुल आप आंसर करेंगे और देखना, चूंकि स्कोर चेक करना है कि कितने आप आंसर कर पा रहे हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है आपका, भारत की जनसंख्या की वृद्धि दर डैश से घट रही है, कब से घट रही है? 1981 से। बिल्कुल आपका सही आंसर आ रहा। उन्नीस सौ इक्यासी से घटने के पीछे कारण क्या है? तो उन्नीस सौ इक्यासी में ही गर्भ निरोधक दवाइयाँ का खोज और बना लिया गया था, जिस दवा से बर्थ कंट्रोल होने लगा, यानी सबसे ज़्यादा यानी उन्नीस सौ इक्यासी से ही बर्थ कंट्रोल होने लगा, यानी जनसंख्या की वृद्धि दर घट रही है। ये बात आपका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, चलिए <clears throat> Nobel पुरस्कार विजेता कैलाश सत्यार्थी निम्नलिखित में से किस संगठन से जुड़े हैं? बिल्कुल आपका सही आंसर आ रहा है बचपन बचाओ आंदोलन से। यानी इन्होंने हजारों बच्चों की गुलामी वाली जिंदगी से बचाकर शिक्षा के प्रति उनका रुझान कराया। यही क्रांतिकारी कहलाते हैं। यानी बच्चों की जिस उम्र में उनको पढ़ना चाहिए वह उम्र में उनको कुछ काम पे लगा दिया जाता है। यानी गुलामी प्रथा से आज़ाद करा करके उन्हें शिक्षा संस्था में एडमिशन कराते हैं। ये थे आपके कैलाश सत्यार्थी, और कैलाश सत्यार्थी खुद एक बीटेक होल्डर थे।
इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, ठीक है, यानी इंजीनियर रहते हैं, क्या रहते हैं? इंजीनियर। किस ब्रांच से? इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, ठीक है। चलिए वही बात कर ले हम लोग, एसओएस क्या है? तो एसओएस जो है एक स्वतंत्र गांव है जहां मेन फोकस यानी एक जो है एनजीओ के तहत ही चलाई जाती है, गैर सरकारी योजना है। इसमें क्या होता है कि इसमें मोटो जो होता है बच्चों की विकास पे कैसे विकास हो इस पे ध्यान दी जाती है। और इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर की बात करें, सॉस का हेडक्वार्टर जो है ऑस्ट्रिया में है, ऑस्ट्रिया, ठीक है। चलिए वही बात कर ले हम लोग, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। तो बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ ये 2019 में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का घोषणा है। कहाँ से? हरियाणा से। हरियाणा में एक जगह है पानीपत, पानीपत से ये घोषणा किया जाता है। लेकिन अजब विडम्बना है ना, जिस देश का ये नारा हो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, और वहाँ की बेटी सुरक्षित नहीं है, बहुत बड़ी विडम्बना है कि नहीं है, जहाँ बेटियों के साथ गलत करने वालों को एक भगवान का रूप दिया जाता है। आपने देखे ही होंगे एक कहानी बाबा राम रहीम का। बताइए, इतना जघन्य अपराध, इतना घटिया करतूत, और उनको लोगों ने क्या दे दिया? भगवान का उपाधि दे दिया। तो बताइए, ऐसे लोग अगर देश के अंदर होंगे तो क्या देश के अंदर बेटी सुरक्षित रह पाएंगे? नारा हम कुछ भी दे दें, ये जब तक हमारे बच्चे, हमारे बेटी, हमारे बहन सुरक्षित नहीं है तो देश कुछ भी नारा लगा दिया जाए वो एक कल्याणकारी नहीं कहलाएगा। आज ही वर्तमान में अभी देखिए 9 अगस्त से लेकर के आज होने का है 22 अगस्त, कोलकाता में जो घटना घटी, क्या वो दिल दहलाने वाली घटना नहीं है? रोंगटे खड़े हो जाते हैं सुन करके, देख करके, लेकिन अभी तक कोई एक सुचारू रूप से जो एक एक्शन यानी कार्रवाई, यानी ऐसे लोगों को तो एकदम जिंदा क्या कर देना चाहिए, जगदोर देना चाहिए, ताकि जीने समाज में जीने लायक नहीं है वो, ताकि इस तरह से घटना करने वाले कोई इसके बाद अगर कोई घटना करने को सोचे भी तो करने से पहले हजार बार सोचे और सोच करके वो मजबूर हो जाए कि अगर करेंगे तो हमारे साथ भी ऐसी सज़ा होगी, ठीक है। तो ये सिर्फ पेपर और अखबारों तक ही ठीक लगता है, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। यहाँ तक की बात किया जाए कि कुछ भी गलत क्राइम होता है तो इसको पा, पार्टी पॉलिटिक्स कर दिया जाता है। अगर जिसकी मेजोरिटी होती है उसके बचाव में लग जाता है आदमी। ऐसा नहीं होना चाहिए। क्राइम आखिर क्राइम है, और रेपिस्ट हो, मर्डरिस्ट हो, यानी इसको क्विक एक्शन होनी चाहिए। इसकी संविधान में तो कानून प्रक्रिया है भारत के अंदर, लेकिन जघन्य अपराध करने वाले के लिए क्विक यानी फास्ट ट्रैक के तहत जो है एक्शन होनी चाहिए और क्विक कार्रवाई होनी चाहिए, ठीक है। चलिए, अब आप सहमत है कि नहीं मेरी बातों से तो नहीं कह सकते, लेकिन हम कह रहे हैं कि जिस देश में हम रहते हैं जहाँ पे नारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का दिया जाता है, वहीं पे जघन्य अपराध करने वालों को भगवान का दर्जा दिया जाता है। ये मुझे नहीं लगता कि कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत है। आइए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। बाल राहत और आप, बाल राहत और आप कहने का मतलब है कि आपको कुछ ऐसी संस्था का डेवलप करना हो जहाँ पे बच्चों की प्राथमिकता हो विकास का, यानी प्रायोरिटी हमारा देना है बच्चों की विकास पे, ये बात कहती है बाल राहत और आप, ठीक है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताते चलूँ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा, ये अब जो है कुछ यानी प्रस्ताव गए हैं और इसका नाम हो सकता है कि संशोधन कर करके नाम एक नया नाम आएगा, क्या? आपकी बेटी धन लक्ष्मी विजय लक्ष्मी। बताइए कितना अच्छा स्लोगन है, कितना अच्छा नाम है, नारा है, लेकिन यहाँ बहन बेटियों के साथ किस तरह की वार्ताएं की जाती है, एक दिल दहलाने वाली घटना है जो कलकत्ता में जो घटना घटी, देख करके सुन करके एक जो है चिंता सा मन में आ गया कि आखिर इस तरह से अपराध कोई कैसे कर सकता है, ठीक है। ये मामूली अपराध नहीं है, बहुत भयानक अपराध है। आइए अगला प्रश्न में आता हम लोग। हमारे प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो हमारे प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी थे। कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। यहीं पे एक बात आ कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के मृत्यु के बाद कौन प्रधानमंत्री बने? तो याद रखिए गुलजारी लाल नंदा, गुलजारी लाल नंदा। तो गुलजारी लाल नंदा जो है दो बार बनते हैं और दोनों बार जो है प्रधानमंत्री के मृत्यु के बाद ही बनते हैं। एक बार जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु के बाद और एक बार लाला लाजपत राय की मृत्यु के बाद, दो बार बनते हैं ये, ठीक है। एक बार उन्नीस में और एक बार उन्नीस सौ छियासठ में, और बहुत कम कम समय के लिए बनते हैं। इसमें तो बनते हैं यानी उन्नीस सौ चौंसठ में 27 मई से 9 जून तक, और इसमें उन्नीस सौ छियासठ में 11 जनवरी से लेकर के 24 जनवरी तक। आपसे अगर पूछ दिया जाए कि सम, सबसे कम कार्यकाल और किसी प्रधानमंत्री की मृत्यु के फौरन बाद प्रधानमंत्री बनने वाले कौन हैं, तो आप याद रखिए गुलजारी लाल नंदा जी दो बार भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं और दोनों बार जो रह रहे प्रधानमंत्री जिन, जिनकी मृत्यु के बाद ही क्या होता, इनकी ये प्रधानमंत्री ये बनते हैं, ठीक है, तत्कालिक प्रधानमंत्री बनते हैं। आइए अगला प्रश्न हम लोग आते हैं। निम्नलिखित में से किस कलाकार ने 1975 में मीना गुर्जरी के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री पुरस्कार जीता है? तो इसका बिल्कुल आपने सही आंसर किया, Sonal Mansingh the correct answer, Sonal Mansingh the correct answer. और ये सोनल मानसिंह ही है जो कला के क्षेत्र में भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो है सम्मानित पद्म भूषण से सम्मानित किया गया उन्नीस सौ बानवे में। ये पहली महिला है जो ये पद ये, ये, ये पुरस्कार और पद्म भूषण प्राप्त करने वाली पहली महिला कला के क्षेत्र में सोनल मानसिंह है। ये बात भी आप रखिएगा, ठीक है। आइए अगला प्रश्न हम लेकर के आते हैं।
प्रारंभिक वैदिक काल में एक धनवान व्यक्ति को किस रूप में जाना जाता था? तो प्रारंभिक वैदिक काल में एक धनवान व्यक्ति को जो है गोमत के नाम से जाना जाता था। बीच में आप चर्चाएं देखे होंगे, जब इलेक्शन की मुद्दा चल रही थी तो बहुत लोग कह रहे थे कि हम भी एक गोमत ही हैं और हम भी एक क्या है, यानी इलेक्शन मुद्दा क्या होता है ना कि क्षेत्रीय जब इलेक्शन हो जाती है तो उसमें जातिवाद फैक्टर आ जाता है, कास्टिज्म फैक्टर आ जाता है। तो वही चीज़ में इलेक्शन के ही समय में था और कहाँ ये बातें कही गई थी ये हम आपको नहीं बताएंगे, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न है, भारत में पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था? बिल्कुल आपने सही आंसर किया कि पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है तारापार महाराष्ट्र में किया गया। तारापार है कहाँ? तारापार तारापुर है, तारापुर ये महाराष्ट्र के अंदर है और सबसे पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है महाराष्ट्र में डाला गया, तारापुर जगह है, ठीक है। आपसे अगर पूछ दिया जाए कि ऊर्जा संयंत्र कुल कितने हैं, तो ऊर्जा संयंत्र जो है कुल सात है। कितने हैं? सात है, जो आपको बिल्कुल पता है और मैंने एक्सप्लेनेशन करके लिख करके बताया है, ठीक है। चलिए आज हम लोग का जो सेशन है बिल्कुल क्वेश्चन के पैटर्न पे और प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, ठीक है। भौतिक विज्ञान की कौन सी शाखा विरामावस्था में द्रवों की गुणों से संबंधित है? तो द्रवों की गुणों से संबंधित जो है द्रव स्थिति विज्ञान है, द्रव जो मेटलर्जी से संबंधित होगा, ठीक है, द्रव स्थिति विज्ञान, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न, एप्पल कंप्यूटर्स के सह संस्थापक कौन है? तो एक एप्पल कंप्यूटर के सह संस्थापक स्टीव जॉब्स है, जो 2011 में इनका निधन हो जाता है, स्टीव जॉब्स, ठीक है। इनको तो होता कई बीमारी है, लेकिन एक और बीमारी है पैंक्रियाज कैंसर हो करके रहता है, ठीक है। अमाशय कैंसर का भी जो है इनका शिकायत रहता है, ये बीमारी पैंक्रियाज कैंसर भी होकर के रहता है। और एक जो है iPhone S four series launch करने के बाद ही इनका मृत्यु हो जाता था। एक प्रश्न ये भी बन सकता है कि एप्पल के संस्थापक जो है स्टीव जॉब्स कौन सा जो है सीरीज लॉन्च किए उसके बाद उनका निधन होता है, तो ये याद रखिएगा आईफोन एस फोर सीरीज, ठीक है। चलिए आसनसोल डिवीजन भारत के किस रेलवे क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? आसनसोल हो, मालगोडाउन हो, है ना, हावड़ा हो, ये सब के सब आपका पूर्वी रेलवे में आता है, तो आपका आंसर हो जाएगा A number is the correct answer, ठीक है। चलिए आर्द्रता क्या है? तो आर्द्रता एक होता है ह्यूमिडिटी। जब एयर में वायु में जलवाष्प मौजूद हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ह्यूमिडिटी, आर्द्रता कहते हैं। तो आपका आंसर जब वायु में जलवाष्प मौजूद हो, C number is the correct answer, बिल्कुल आप सही। इसका मतलब प्रैक्टिस तगड़ा चल रहा है आपका और अभी तक जितने भी प्रश्न कराए आपने सही सही आंसर किया है। तो बस इसी तरह की उम्मीद एक्सपेक्ट हम करेंगे आपसे, और अगर इस तरह का परफॉर्मेंस रहेगा बिल्कुल तो आपका आंसर जो है स्कोर 150 160 से नीचे नहीं आने वाला है और आप टीयर वन के लिए कंफर्म रहिए और आपका सिलेक्शन टीयर टू में आप तैयारी करेंगे और जिस तरह से जब करेंगे तो उसी पे आपका रिजल्ट का स्कोर निर्भर करेगा कि आपका क्या मार्क्स आने वाला है, ठीक है। चलिए वही बात कर ले हम लोग, भारतीय संविधान के का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत की द्विसदनीय संसद पर संसद का प्रावधान करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद उनासी जो है द्विसदनीय संसद का क्या करता है? प्रावधान करता है, अनुच्छेद उनासी, ठीक। वही अगर बात कर ले अगर आपसे कि भारत के उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का पदन सभापति होगा, ये कितने अनुच्छेद कहता है? ये अनुच्छेद उनासी नवासी कहता है। क्या कहता है? राज्यसभा का जो सभापति होंगे वो आपका भारत के उपराष्ट्रपति होगा, ठीक है। राज्यसभा का सभापति या पदेन सभापति भारत का उपराष्ट्रपति होगा, भारत का उपराष्ट्रपति, ठीक है। चलिए वही बात कर ले हम लोग, अनुच्छेद उनसठ क्या कहता है? तो अनुच्छेद जो है उनसठ राष्ट्रपति के पद से के संबंधित शर्तों का विवरण करता है, ठीक है। राष्ट्रपति पद से संबंधित है, यानी राष्ट्रपति कौन बनेगा, लाभ के पद पे नहीं होना है और न ही लोकसभा और न ही राज्यसभा के सदस्य होने चाहिए वो राष्ट्रपति, यानी अनुच्छेद उनसठ कहता है। वही बात कर ले हम लोग अनुच्छेद उनचास की, तो अनुच्छेद उनचास कहता है कि जो भी राष्ट्रीय जो है स्थान है, संस्कृति जगह है, उसके संरक्षण के लिए अनुच्छेद उनचास आता है, ठीक है। स्मारक कोई भी आपका जो है राष्ट्रीय स्मारक है, ठीक है ना, वो सब की सुरक्षा कौन देता है? अनुच्छेद उनचास देता है, ठीक है। चलिए आइए, भारत संविधान के किस भाग में संघ कार्यपालिका के प्रावधान शामिल है? तो याद रखिए आंसर क्या है, बिल्कुल आपने सही आंसर किया, भाग पांच is the correct answer, ठीक है। चलिए आइए, बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल कौन सा है? बिल्कुल बताइए आंसर। बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल जो है कटहल है। कटहल का वनस्पतिक नेम याद रखिए, कटहल का वनस्पतिक नेम अगर आपसे पूछ दे तो आपको ये आंसर करते आना चाहिए। वनस्पतिक नाम कभी कभी नाम ही पूछ देता है, तो वनस्पति नाम जो है आर्टोकार्पस, आर्टोकार्पस, ठीक है, हेट्रोफिलस। वहीं पे कभी कभी पूछ देगा आम का, तो आम का याद रखिए मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका, ये नाम है आम का वनस्पतिक नेम, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से किस देश ने तीन एशियाई खेलों की मेजबानी की है? तो तीन एशियाई देश की मेजबानी करने वाला आपका दक्षिण कोरिया है। कौन है? दक्षिण कोरिया, द करेक्ट आंसर. यही अगर आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे ज्यादा बार, सबसे ज्यादा बार किसने किया है, तो सबसे ज्यादा बार जो है थाईलैंड ने किया, थाईलैंड ने किया है। दक्षिण कोरिया तीन बार किया, लिख लीजिए, और थाईलैंड ने किया चार बार। वहीं भारत की बात करें तो भारत ने किया है दो बार, दो बार। एक बार ओपनिंग में उन्नीस सौ इक्यावन, यानी उद्घाटन समारोह जो है भारत ही ने किया, उसके बाद उन्नीस सौ बिरासी में। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि कौन सा कैमा एशियाई खेल है जो कोविड नाइन्टीन के कारण स्थगित किए गए वर्ष 2022 में, यानी एशियाई खेल जो होता है हर प्रत्येक चार वर्ष में होता है, और उन्नीसवीं यानी उन्नीसवां एशियाई खेल जो है, एशियाई खेल जो चीन में होना था, चीन में होना था 2022 में, 22 में जो स्थगित हुआ, स्थगित हुआ किस वजह से? कोविड नाइन्टीन की वजह से, कोविड नाइन्टीन की वजह से, वजह, ठीक है। कोविड नाइन्टीन की वजह कब तक स्थगित, स्थगित रहा? तो 2022 से लेकर के 2023 तक ये स्थगित रहा। तो आप एक बात याद रखेंगे, यानी उन्नीसवां जो है कैंसिल हुआ, ये नहीं हुआ, और बीसवां बाईस में होना था तो बाईस में हुआ नहीं, छब्बीस में होगा, और छब्बीसवां जो है बीसवां एशियाई खेल जो 2026 में होना है, प्रत्येक चार वर्ष पे एशियाई खेल होता है जो आपका होगा, इसकी मेजबानी करेगा जापान। वहीं अगर बात कर लीजिए इक्कीसवां का, इस इक्कीसवां जो है छब्बीस है, छब्बीस चार तीस, दो हज़ार तीस में होगा, जिसकी मेजबानी करेगा कौन? कतर, दोहा, ठीक है। चलिए, यानी कतर जो करने वाला है एशियाई खेल का मेजबानी, वो किस खेल का? तीस में जो होने वाला है 2030 में, और एशियाई खेल होगा इक्कीसवां, ठीक है। उन्नीसवां जो है स्थगित हुआ कोविड नाइन्टीन की वजह से जो 2022 में, और इसकी मेजबानी चीन करता, तो ये बात याद रख लीजिए, ठीक है। चलिए, जापान आपका करेगा कब बोलिए? 2026 में, बीसवां, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न, डैश एक प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है जिसका सूत्र सी सिक्स एच फाइव का होल टू सी ओ ये होता है आपका बेंजोफिनोन। कौन होता है? बेंजोफिनोन, ये याद रखिए, यानी कुछ स्ट्रक्चर इसका जो है इस प्रकार होता है।
बेंजोफिनोन ये है आपका, तो ये आप आंसर रख लीजिए, benzophenone is the correct answer. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सा स्टार्च का दूसरा नाम है जो मुख्य रूप से बीज, फल, कंद, जड़ों और पौधों के तनों के गुद्दे में पाया जाता है, विशेष रूप से मकई, आलू, गेहूं और चावल। तो बिल्कुल आपने सही आंसर किया, स्टार्च का दूसरा नाम amylum is the correct answer. बिल्कुल आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं और आपकी परफॉर्मेंस वेल गुड है, बहुत अच्छा है, चल रहा है। ठीक है, चलिए आइए, भारत का संविधान एक संप्रभु, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य है जिसे सरकार की संसदीय प्रणाली कहती है। यानी संसदीय, इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आपने सही आंसर किया, संसदीय प्रणाली। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, विद्युत ऊर्जा की वाणिज्यिक इकाई क्या है? बोलिए आंसर। बिल्कुल आपका आंसर सही आ रहा है, किलोवाट घंटा। और किलोवाट घंटा ही को हम लोग एक यूनिट कहते हैं। और अगर इसको ऊर्जा में कन्वर्ट कर दें तो एक किलोवाट आवर जो होता है इन ऊर्जा में जूल में कहें तीन दशमलव छः गुने दस के पावर छः ये जूल होता है। ये भी डेटा आप जो है तो रख लीजिए, ऐसे आंसर तो आपको पता है, ठीक है, लेकिन फिर भी, फिर भी रख लीजिए, कुछ पूछ दे अगर एग्जाम में तो आना चाहिए। अगला प्रश्न आता है, वित्तीय वर्ष में सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का वार्षिक विवरण जाना जाता है। बिल्कुल आपने सही आंसर किया, बजट। अब बात आती है क्या बजट का, बजट शब्द का उल्लेख संविधान के अंदर आता है क्या? तो बजट शब्द का उल्लेख संविधान के अंदर नहीं है, लेकिन वित्तीय वर्ष का विवरण संविधान में आता है। यानी संविधान में बजट नहीं है, लेकिन वित्तीय विवरण जो है, वित्तीय वर्ष विवरण के नाम से संविधान में है। किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 112। ठीक है, वित्तीय वर्ष विवरण। और अगर आपसे पूछ दे कि भारत सरकार में वित्तीय वर्ष कब से कब तक होती है, तो वित्तीय वर्ष जो है मार्च से लेकर के अप्रैल तक वित्तीय वर्ष कहलाती है, वित्तीय वर्ष कहलाती है। वित्तीय वर्ष मार्च टू अप्रैल वित्तीय वर्ष है। ठीक है, और बजट शब्द का उल्लेख संविधान के अंदर नहीं है, वित्तीय वर्ष से विवरण है अनुच्छेद 112 में। चलिए अगला प्रश्न में हम लोग आते हैं। जब द्वार कोशिकाओं में जल प्रवाहित होता है तो उनमें क्या हो जाता है? तो जब जल प्रवाहित होगा तो बिल्कुल आपका आंसर सही आ रहा है कि उसका छिद्र द्वार जो होगा वो खुल जाएगा। तो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर रंध्र के छिद्र खुल जाते हैं, B number is the correct answer. वही बात कर ले हम लोग अगला प्रश्न क्या, जो क्या है, राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? बताइए। बिल्कुल आपका आंसर आया नई दिल्ली में। और एक जानकारी के लिए मैं बता दूं कि राष्ट्रीय डोप परीक्षण प्रयोगशाला जो है का नियंत्रण कौन करता है? खेल मंत्रालय से नियंत्रण होता है, ठीक है, खेल मंत्रालय से नियंत्रण होता है और इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है N D T L, N D T L, national dope teaching lab, ठीक है ना, टेक्निकल लैब, ट्रेनिंग लैब, परीक्ष-, परीक्षण से है तो यह परीक्षण से क्या हो जाएगा? ट्रेनिंग ही हो जाएगा, ऑब्जर्वेशन से संबंधित है। नेशनल डोप ट्रेनिंग लैब, ये आपको N D T L short form है जिसका स्थित है, जो स्थित है कहाँ? नई दिल्ली में है। तो आज का सेशन का आपने बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर किया है। इसी तरह की उम्मीद आपसे लगाई जाती है कि आंसर इसी तरह से आप करेंगे और सेट को भली भांति आप परिपूर्ण रूप से देखेंगे, ठीक है। बस हमारा थिंकिंग, हमारा सोच सिर्फ पेपर और किताबों तक ही महदूद ना रहे, इसका व्यवहार में भी हम लोग अप्लाई करें। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो नारा है रियल अच्छा है, बहुत अच्छा नारा है, लेकिन इसकी हद तक हम लोग एप्लीकेशन के भी तरफ भी देखें, है ना। हमसे कोई बहन, किसी के बेटी, किसी का बहन असुरक्षित महसूस ना करे, असहजता महसूस ना करे, उसके अंदर एक गर्व फील हो, प्राउड फील हो कि कोई व्यक्ति है जो हमारी इज्जत और गरिमा की बात करता है और किसी भी प्रकार की अनहोनी न होने पाए, इस पे ध्यान रखिए। आज का जो भी आप क्लासेस हुई इसका पीडीएफ अगर आप लेना चाहते हैं तो Gyan Ghar के TELEGRAM CHANNEL पे आप जा करके ले सकते हैं इसका पीडीएफ, ठीक है। चलिए, आपके लिए Gyan Ghar YouTube channel बिल्कुल मेहनत कर रही है, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड वहां से लाने का प्रयास कर रही है जहां से क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड रहा है और निश्चित ही एग्जाम में पूछे जाएंगे। इसलिए अगर अभी तक चैनल पे आप नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप भी करें और अपने साथियों से भी कराएं, अपने साथियों तक भी लिंक भेजें ताकि आपके साथी भी लाभान्वित हो सके, उनको भी फ़ायदा मिल जाए। दोस्ती का मतलब ही होता है जो आप करें, आपका दोस्त अपने दोस्त को भी मदद करे। अगर वो उन तक अपने आपके मित्रों तक चैनल नहीं पहुंच रही है तो चैनल से ये च-, जो है चैनल के बारे में अपने मित्रों को बताएं, चैनल को साझा करें। Gyan Ghar पे बने रहें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।